सवाल नंबर एक है, जनकपुर किस रिशी के साथ राम और लक्षमन गए थे? आपका ओप्षन है, A. रिशी वशिष्ट, B. विश्वामित्र, C. गुर्वासा, D. वालमिकी. आपका सही ओप्षन है, B. विश्वामित्र, सवाल नंबर दो है, विश्णो भगवान के स्त्री का सिर्ख काट लिया था? आपका ओप्षन है, A. ख्याती, B. कहिलिया, C. सुमित्र, D. कंजना, D. वालमिकी. आपका सही ओप्षन है, A. ख्याती, सवाल नंबर तीन है, महर्शी वालमिकी का आश्रम किस नदी के तट पर स्थित्था? आपका ओप्षन है, A. गंगा, B. यमुना, C. इतमसा, D. गोंती. आपका सही ओप्षन है, C. तमसा, सवाल नंबर चार है, राजा दश्रत की माता जी का क्या नाम था? आपका ओप्षन है, A. इंदुम्ती, B. सुयाश, C. शान्ता, D. सुमित्रा. आपका सही ओप्षन है, A. इंदुम्ती, सवाल नंबर पाँच है, राम भक्थ हनुमान जी के माता का क्या नाम था? आपका ओप्षन है, A. कृतिका, B. कंजनी, C. कहलेया, D. सुन्यना, आपका सही ओप्षन है, B. अंजनी, सवाल नंबर छे है, देवी अहिल्या का उधार किस ने किया था? आपका ओप्षन है, A. श्री राम, B. धनुमान, C. भरत, D. लक्षमन आपका सही ओप्षन है, A. श्री राम, सवाल नंबर साथ है, रामायम के अनुसार शबरी किस वन में रहती थी? आपका ओप्षन है, A. व्रिंदावन, B. दंदकवन, C. मतंगवन, D. काम्यकवन आपका सही ओप्षन है, C. मतंगवन, सवाल नंबर आठ है, लवनासुर का वद किसने किया था? आपका ओप्षन है, A. राम, B. धनुमान, C. शत्रुगन, D. लक्षमन आपका सही ओप्षन है, C. शत्रुगन